नमस्कार, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किसी साउंड डिवाइस में op amps को कैसे बदल सकते हैं। जनरली हर वो डिवाइस जिसमें op amps लग के आते हैं उसमें op amps को बदला जा सकता है। तो उसके लिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आजकल अधिकतर साउंड डिवाइसेस जैसे कि DAC, amplifier या प्री एम्पलीफायर वगैरह सभी साउंड डिवाइसेस में op amps का उपयोग किया जाता है, जिन्हें कि हम आसानी से बदल सकते हैं। आज मैं एक DAC में लगे op amps को बदलना सिखाऊंगा और एग्जैक्टली सेम उसी तरह से किसी भी एम्पलीफायर या प्री एम्पलीफायर या DAC में हम op amps को बदल सकेंगे। तो आज यहां मेरे पास है नियो हिप्पो ब्रांड का DC10 DAC और इस DAC में लगे हैं NE5532 op amps, जो कि एक बहुत ही बेसिक न्यूट्रल साउंड स्टेज के लिए जाने जाते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि हम op amps को इस डिवाइस में बदलेंगे कैसे। सबसे पहले तो हमें अपनी उस डिवाइस को खोल लेना होगा जिसमें हमें op amps को बदलना है। डिवाइस को खोलना कोई मुश्किल काम नहीं होता, सिर्फ कुछ स्क्रूज वगैरह को ही खोलना होता है। अब जैसा कि मैंने अपनी इस डिवाइस को खोल लिया है तो अब हम यहां देख सकते हैं कि इसके अंदर ये सर्किट लगा हुआ है और इस सर्किट पे यहां ये चिप्स जो लगी हैं वही हैं op amps, जिन्हें हमें निकालना होगा और एक दूसरा op amp लगाना होगा। और वो दूसरा op amp जो है उसका मॉडल नंबर है JRC4580D। अब आपको किसी भी op amp को बदलना हो तो वो बिल्कुल इस ही तरह से बदला जाएगा, जैसे कि मैं अभी आपको बदल के दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें जिन्हें हमें ध्यान में रखना होगा, उन्हें मैं अभी आप लोगों को बताता हूं। जो op amps आते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होता है सिंगल और दूसरा होता है डुअल। तो हमें पहले चेक कर लेना होगा यूजर मैनुअल में या प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशंस में कि डिवाइस में लगा op amp डुअल है या सिंगल। यदि इंस्ट्रक्शन मैनुअल या स्पेक्स में डिटेल्स ना दी गई हो तो हम op amp के चिप नंबर से इंटरनेट पे सर्च करके op amp की डाटा शीट में चेक कर सकते हैं कि op amp dual है या सिंगल। तो अब जैसा कि नियो हिप्पो में लगे op amps dual op amps हैं, तो जो भी दूसरे op amps मुझे यहां बदलने होंगे वो भी डुअल op amps होने जरूरी हैं। तो जो ये NE5532 op amps हैं ये भी डुअल op amps ही हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब हम इन JRC4580D op amps को अपने neohipo dc10 में आसानी से लगा सकते हैं, क्योंकि JRC4580D op amps भी डुअल op amps ही हैं।
लगाना तो भैया बहुत आसान ही है, लेकिन एक और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात जो हमें ध्यान रखनी होगी वो ये है कि op amps में एक नॉच दिया गया होता है या फिर इस तरह का एक डॉट दिया गया होता है जो कि दर्शाता है कि op amp को सॉकेट में किस डायरेक्शन में लगाना है। तो सर्किट बोर्ड में लगे सॉकेट के नॉच को देख के उसी तरफ op amp का नॉच मैच कराते हुए हमें सॉकेट में op amp को लगा देना होगा। और यदि नॉच ना दिया गया हो op amp में तो ये डॉट जरूर दिया गया होता है। तो सर्किट बोर्ड में लगे सॉकेट के नॉच को देख के उसी तरफ मैच कराते हुए op amp को लगा देना होगा। तो बस सिर्फ इतना सा ही आसान काम है एक op amp को बदलने का। लेकिन जो ध्यान रखने वाली बात मैंने अभी बताई उसको दोबारा दोहरा देता हूं कि यदि हमारे पास जो भी डिवाइस है उसके अंदर जो भी op amp लगा है, यदि वो op amp single op amp हो तो हमें दूसरा op amp भी सिंगल ही खरीदना होगा। वहां हम डुअल op amps को नहीं लगा सकते। ध्यान दीजिए, जहां सिंगल है वहां सिंगल op amp लगाना है, वहां हम डुअल op amps को नहीं लगा सकते। इसीलिए अपनी डिवाइस में लगे op amp की जानकारी पहले निकाल लें कि वो डुअल है या सिंगल। और हाँ भैया, ये डुअल और सिंगल से ये मतलब नहीं है कि एक डिवाइस में कितने op amps लगे हैं। जैसा कि इस डिवाइस में हमने देखा कि 3 op amps हमें बदलने पड़े, तो उसका ये मतलब नहीं हुआ कि यहां ट्रिपल op amp लगाए हैं हमने। op amps में डुअल या सिंगल का तात्पर्य सप्लाई से जुड़ा होता है। कुछ op amps single supply के होते हैं तो कुछ op amps dual supply के होते हैं। तो अब मुझे उम्मीद है कि आपको op amps को बदलना भी आ ही गया होगा। तो भैया अब मैंने साउंड टेस्टिंग का प्लान तो किया था, लेकिन साउंड टेस्टिंग के बाद जो रिकॉर्डिंग होगी उस पे हम उस असली फर्क को सुन ही नहीं सकते, क्योंकि वो फर्क जो op amps को बदलने के बाद आया वो जुड़ा हुआ है साउंड स्टेज से। अब भैया ये साउंड स्टेज एक्चुअली होती क्या है, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे हमें समझना होगा, क्योंकि यदि अगर हमने साउंड स्टेज को समझा नहीं तो भैया फिर op amps को बदल लो या कुछ भी, हम हमेशा एक भ्रम में रहेंगे कि भैया कुछ तो बेहतर हुआ है, लेकिन वो फर्क इतना भी बड़ा और बेहतर नहीं कि उसके लिए हम op amps को भैया अदल बदल के देखें। लेकिन मैं इस वीडियो में साउंड स्टेज को नहीं समझाऊंगा क्योंकि वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उसके लिए मैं एक डिटेल में वीडियो बाद में जरूर बनाऊंगा। लेकिन अगला वीडियो जो op amps पे आधारित आने वाला है, उस वीडियो में आपको साउंड स्टेज की काफी हद तक परिभाषा समझ में आ जाएगी। फिलहाल मैं आप लोगों को बताऊंगा कि op amps को बदलने के बाद का मेरा अनुभव क्या रहा। बहुत ही नीट एंड क्लीन साउंड सुनाई दे रही है और हल्की सी वार्मनेस भी बढ़ गई है। इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी थोड़ा बेटर फील हो रहा है। ओवरऑल हमें एक डिसेंट Sound Quality मिल रही है जो कि स्टॉक op amp से तो कहीं बेहतर लगी मुझे। तो भैया आप लोग भी सोच रहे होंगे कि मैं आजकल op amps पे आधारित वीडियोस को क्यों ला रहा हूं। तो भैया बात सिर्फ इतनी सी ही है कि हम सिर्फ कुछ छुटपुट सुधार करके हम अपने एग्जिस्टिंग साउंड सिस्टम की साउंड स्टेज को और बेहतर बना सकते हैं। और ऐसा करने के लिए चिप बेस्ड op amps के अलावा कुछ डिस्क्रीट op amps आते हैं जो कि एक्चुअली ड्रास्टिक चेंज ला सकते हैं Sound Quality में, और खास तौर पे ओवरऑल साउंड स्टेज पे भी काफी बेहतर बदलाव आता है। In fact discrete op amps का उपयोग करते हुए हर एंगल से बेहतर Sound Quality प्राप्त की जा सकती है, फिर चाहे इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन हो, स्टीरियो इमेजिंग हो या ओवरऑल Sound Quality, हम सब कुछ बेहतरीन क्वालिटी में सुन सकते हैं। तो भैया डिस्क्रीट op amps से जुड़ा एक बहुत ही खास वीडियो बस आने ही वाला है। इंडिया में पहली बार मैं लेके आने वाला हूं दुनिया भर में ऑडियो फाइल्स का पसंदीदा डिस्क्रीट op amp, जिसका की रिव्यू भी मैं आप लोगों को करके दिखाऊंगा, वो भी बहुत ही जल्दी। तो बस थोड़ा सा इंतजार और कर लीजिए। अभी पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था वहां मैंने बताया था कि op amps आखिर होते क्या हैं और वो कैसे काम करते हैं और वो हमारी साउंड डिवाइसेस में उनका क्या योगदान होता है और क्यों हमें उन्हें बदलना चाहिए वगैरह वगैरह। तो वो वीडियो भी आप जरूर देख लीजिएगा। और यदि आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आ गया हो तो भैया नीचे लगे लाइक के बटन को जरूर से जरूर दबा दीजिएगा। और यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिलहाल मैं आप लोग से आज्ञा लेना चाहूंगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।